हेलो फ्रेंड्स तो आज आपके लिए दुबार से हम एक लेटेस्ट वीडियो लेके आया हैं जिसमें कि हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ ऐसे अल्टिमेट स्नैक्स जिसके अंदर गैरंटीड इनाम निकलते ही हैं यानि कि इसके अंदर जो है आज बहुत जादा खास निकले ही निकले हैं देखिए आपके लिए में लेके आया है जस्ट गडबड और हम आपके लिए सबसे फेवरेट जो की लोगों में जिसका सबसे आजा क्रेज रहता है यह देखो टिक टॉक इसके अंदर यह आप देख सकते हो इस बच्चे के हाथ में एक आईफोन जैसा गुछ बना हुआ है तो याणि आप समझ लो कि आपके जो हैं आज फोन भी निकल सकता पैसे भी निकल सकते हैं तो यानि कि टिक टॉक जो है आपकी लाइफ बदलके रगदेगा यह पहले दस रुपे में आता ता अब पांच रुपे में आने लगा है लेकिन इसकी पैसे निकलेंगे पैसे निकलेंगे पैसे निकलेंगे तो चलो देखते हैं आज होने वाला क्या है तो इसी तरीके से हमारे पास है गाइस लक्की नंबर 786 जो की लोगों का 786 लक्की नंबर होता है वहम देखेंगे के हमारे सकंदर निकलेगा 786 का नोट या नहीं निकलेगा यह ABCD गाइस और यह पेट बरलो यह लाइट वाला का जाना और यह है हमारी दादी की गुल्लक जो की मुझे बहुत ही जादा प्यारी है यह देखो इसमें गोल्ड कोइंस बने हुए गाइस तो जानी कि मुझे तो लग रहा है कुछ सोने का कुछ निकलने वाला या फिर इसमें से नोट निकलने वाले हैं यह गाइस हमारा हमेशा की तरह फेवरेट रहने वाला उडान लाइट वाला जिसके अंदर फ्री गिफ्ट इंसाइ तो निकलता ही है तो आज हम देखते हैं कि क्या हमारे सच में पैसे निकलेंगे या आज भी हमें सिर्फ खाली हाथी पैन के साथ जाना पड़ेगा तो चलो फटावट से करते हैं अब इनको अन्बॉक्स और मैं आपको दिखाता हूं रिव्यू करके उससे पहले अगर आप आपको बहुत जादा मनोरंजन भी मैसूस होगा अकड बकड बंबे बो असी नब्बे पूरे सो ओ माई गॉड गाइस सबसे पहले ही सोर नंबर पे आती है हमारी दादी अम्मा यानि कि दादी की गुल्लक तो अब जो है आने वाला है बहुत जादा ही मजा ये देखो इसक हमारा फिजिट स्पीर निकल सकता है पैसे निकल सकते हैं और हमारी जो है सोने की महरे निकल सकते हैं सोने का कोई भी आइटम निकल सकता है तो रावल की तरफ से आने वाला दादी की गुल्लक इसको हम पठापठ से कर देते हैं अन्बॉक्स ये कट हो चुका है पूरा और मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये देखिए ओ माई गॉड गाइज दादी की गुल लगने जो है हमें तो माला माली बना दिया है ये देखो गाइज इसके अंदर स्नैक्स तो निकले ही है और इसमें निकला है हमारा एक खेनने वाला टोई साथ में इसके बाद मुझे कुछ और भी दिख रहा है और वो है ये देखो अमेजिंग सा एक सुनहरा यानि की गोल्ड का ओ माई गॉड इस पे तो गाइस ओम नमस्शिवा लिखा हुआ है तो फटावाट से बच्चो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूनना और कमेंट में लिखके बताना आपको ये गोल्ड का कड़ा कैसा लगा और आपको भी ये चाहिए तो जाद से जादा दोस्तों में अपने शेयर करो ताके मैं ये आपको गिफ्ट जो हूँ अन्बॉक्स करते हैं और मैं इसको आपको रिव्यू करके दिखाता हूँ तो अब इसके बाद इसके अंदर ओहो गाईज इसके अंदर जो स्नैक्स निकले साथ में हमारा एक प्यारा सा टॉय निकला है जो कि है गाईज एक वेल मचली ओ माई गाईज वेल मचली से अगर आपको डर लगता है तो मुझे जरूर बताना मुझे तो बहुत ही जादा डर लगता है गाईज लेकिन दोस्तों इसको जो मैं गली के बच्चों में से किसी भी एक बच्चे को दे दूँगा ओहो इसके अंदर तो एक टॉर्च भी निकले यानि कि आज तो सच में हमारी चांदी हो गई तो चलो अब मैं जो हूँ आपको इसका एक डेमो देता हूँ इसको चला करके दिखाता हूँ कि या एक्च्वल जल भी रहा है और सिर्फ है इनुने एससे ही दिया है तो मैं जोओ अभी इसको आपको जलाता है इसमें मैंने जो है स्यल तो इसमें डले ही आया है और जो हैं अब इसको जलाते हैं तो lights off कर देता हूं मैं तो ये मैंने torch जला लिया है ओहो ये guys ये देखो दोस्तों कितनी प्यारी torch है इससे आप जो अंधेरे में खेल भी सकते हो अपने दोस्तों के साथ मातर 5 उर्पे के packet में only 5 उर्पे के packet में ये देखो कितने अच्छे लग रहे हैं स्टैम पे ये snacks ओहो ये तो अपना doraemon है और ये अपना tik-tok snack है अब आपके लिए मैं जो tik-tok ही खोनने वाला हूँ तो चलो दोस्तों अब इसको बंद करके side में रख देते हैं अब चलते हैं tik-tok पर क्योंकि अब मेरे से बिल्कुल भी रहा नहीं जा रहा हूँ और मुझे पता है आप लोगों से भी नहीं रहा जा रहा होगा क्योंकि इसके अंदर जब से हमने ये phone देखा है हमें बहुत ज़्यादा उस्चता हो रही है कि ये phone इसमें निकलेगा या फिर ये पैसे निकलेगे या सिर्फ हमें 2 रुपे के सिक्के से ही काम चलाना पड़ेगा तो मैं आपको बता दू ये रवी की तरफ से आता है ये नास्ता जो कि 10 रुपे का आता था लेकिन अब ये सिर्फ 5 में आता है लेकिन हमें इससे कोई मतलब नहीं है हमारा अगर 5 रुपे में phone निकल जाता है तो हमारी आज तो दोस्तो बल्ले बल्ले हो जाएगी तो मैं जो हूँ सबसे पहले इसको नीचे कर देता हूँ और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इसके अंदर निकलता है ओहो दोस्तो इसमें तो सच में हमारा जो है एक iPhone निकल गया है अरे यार ये क्या मुझे लगाता है सच में हमारा iPhone निकलेगा लेकिन कोई बात नहीं दोस्तो खेलने के लिए हमें एक toy तो मिल गया है जो की बहुत ही अच्छा है मुझे बहुत मज़ा आगया आज तो मन कर रहा है मेरा भी कहने का कि कमाल हो गया एकदम धमाल हो गया और बेमिस साल हो गया तो चलो इसके बाद आती है बारी हमारी light वाले खजाने की जिससे की आपको अच्छे तरीके से पता होगा मैंने लास्टाम भी बताया था कि यसोदा जी कंपनी की तरफ से आता है जिसमें लोगों को रबर से ले करके खजाना तक भी मिल जाता है कार, शॉपनर, पैन, पैंसिल आपका कुछ भी निकल सकता है लेजर, लाइट, टॉर्च कुछ भी आपका इसके अंदर निकल सकता है तो इस प्रोड़क्ट को भी हम फटापट से कर लेते हैं अब इसमें यही देखना है हमें कि स्नेक्स के साथ-साथ हमारा इसमें क्या-क्या निकलेगा तो अब फटापट से जो है हम इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं ओ माई गॉड गाइज इसमें तो स्नेक्स तो निकले ही है साथ में इसके साथ हमें मिली है इसके अंदर एक सचमुच में लेजर लाइट और गाइज ये क्या आप देख रहे हो आगे इसमें फ्लावर बना हुआ है और फ्लावर किस काम का है ये तो हमें पता चलेगा तो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ तो चलो मैं फटावट से जो हूँ एक तो इसको साफ कर लेता हूँ और दूसरा अभी आपको अंदेर में जला के दिखाऊँगा ताके जो है आपको इन रोशनी का मज़ा आ सके ये देखो फ्रैंड्स कितना प्यारा लग रहा है ये ऐसा लग रहा है कि एकदम किसी ने लाल गुलाब बना दियो मेरे हाथ पे पर लेकिन ये मुझे खरगोश क्यों लग रहा है आप मुझे बताना कमेंट में कि ये एक्चुल में लग क्या रहा है अब चोलो इसकी दूसरी रोशनी टेस्ट करते हैं ओहो वाव दोस्तों ये तो बहुत ही जादा गजब हो गया देखो नीला कलर कितना प्यारा लग रहा है ये देखो कितना अच्छा लग रहा है ओहो ये टिम्टमाती हुई लाइट है अब तो मेरा एकदम मूड हो गया नाचने का कसम से मेर से रुका नहीं जारा मन कर रहा है डीजे पर जाके एकदम कूद पड़ू ओमाइगाड गाइज ये बहुत ही अच्छी लाइट है जो कि मुझे बहुत जादा पसंद आ रही है अब देखते हैं इसकी लेजर लाइट ओमाइगाड गाइज ये देखो इसे हम किसी के भी साथ खेल सकते हैं अपने क्लास में अपने घर पे और अंदेर में किसी भी चीज के उपर ऐसे टारगेट कर सकते हैं जैसे देखो मैंने बटन दबाया मेरे हाथ पे आ गया फिर मैंने अगर अपना हाथ अटाया तो ये सिर्फ इस बोर्ड पे आ गया वाओ गाइज तो चलो फटावट से दूसरे पेकेट की अनबॉक्स करते हैं मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ कि आप लोग चाहते हो कि अब मैं डॉर्यमोन को अनबॉक्स करूँ यानि कि इसका रिव्यू दिखाऊँ लेकिन उससे पहले मुझे दोस्तो उस सुटता हो रही है यानि कि मेरे अंदर सबसे पहले excitement आ रही है ये जम के party करने वाला यानि कि रवी company की तरफ से आने वाला लक्की नमबर 786 दोस्तो लक्की नमबर 786 होता है आप अपना नमबर मुझे जरूर बताओ कि आपका लक्की नमबर क्या है अब इसको तो मैंने cut कर लिया है अब इसको मैं गिरा देता हूँ इसको गिरा दिया अब इसके बाद जो है ओ हो ओ माई गोड़ वाओ गाइस ये क्या इसके अंदर इन्होंने भले हमें snacks कम दिये लेकिन इन्होंने हमें एक पारलेजी दिया है जो की गाइस दो रुपे कर पारलेजी आता है लेकिन गाइस इसके अंदर छे बिस्कृट है लेकिन कोई बात नहीं आप दो दो करके अपने भायों में बार सकते हो आप जो हो अपने गली के किसी भी बच्चे को दे सकते हो नहीं तो जो रात में डौगी घूमते हैं आपकी गलियों में आप उनको भी दे सकते हो उससे उसकी भी मदद हो जाएगी और इसके साथ ही हमें इसके अंदर जो सबसे में इंपोर्टेंट है यार इसमें तो सच का एक असली नोट निकला है लेकिन कोई बात नहीं दोस्तो अपने को पांच रुपे तो मिली गए ना हमारे पांच रुपे में पांच सा वसूल हो गए और क्या चाहिए अब हमारी बारी आती है डौरे मौन की तो डौरे मौन को फटापट से हम अन्बॉक्स कर लेते हैं तो अब इसको भी मैंने अन्बॉक्स कर लिया है इसको हम नीचे गिरा देते हैं और इसके बाद इसको खाली कर देते हैं इसके अंदर तो कचली निकल गई यानि कि इस होली पर हम दोस्तों को यहीं खिलाएंगे ओ माई गॉड अन्बिलीवेबल गाईज यह देखो डौरे मौन वाले कलर की गाईज इसके अंदर तो एक रिस्ट बैंड निकली है जो की गाईज ओ यह तो चल भी रही है गाईज यह तो बहुत ही अच्छी वात हो गई भले ही है टाइम गलत बता रहे लेकिन कोई बात नहीं हम इसका टाइम सैट कर लेंगे कितने सारे यूसिज है सबसे अच्छी बात मैं सच बताऊं तो मैं इसको किसी भी चेन में नहीं डालना चाता मैं इसको हमेशे अपने पास सखना चाता हूँ यार देखो कितना क्यूट है यह ओ माई गॉड वाव और अब बारी आती है इस रिस्ट बैंड की तो इसको तो म मैं आपको इसको अंधेरे में यह देखो इसमें टाइम कितना अच्छा दिख रहा है यानि अंधेरे में भी अब हम टैम देख सकते हैं अब सीधा चलते है एवी सीडी पे जो की फन फाइन कंपनी की तरफ से आता मात्र पांच रुपे में जो की स्कूल डेस के ऊपर वेज बजा खाली इसमें तो हमारा एक आइटम निकला है लेकिन दोस्तों यह अपने वादे के पक्के होते हैं वो अपना वादा निबाते हैं इन्होंने देखो हमें जो है इरेजर दी ही है यह कितनी प्रीमियम इरेजर है वाओ इसकी क्वालिटी देखो यार रबड की कितनी स् स्मूध है यह स्मूध ली ही आपके किसी भी काम को एरेज कर सकती है सिर्फ लिखे हुए को तो अब चलते हैं गडबर की तरफ अरे इसकर नाम में ही गडबर है लेकिन कोई दिक्कत नहीं यह अपने फ्री गिफ्ट इंसाइड के लिए जाना जाता है तो इस पर पैसे भी пригmee बन सकते हैं और हमारा बन सकता है दोस्तों पैन भी तो अब देखते यह here कि इसमें होता क्या है तो हमने इसको अनबॉक्स कर लिया है पर मैं इसको गिरा देता हूं ये जो हमारा एक्सटरा जो भी समान है अब इसको इसके अंदर कर लेते tsikis अरे यार गाईज ये क्या ओहो ये तो इन्होंने हमारा पोपट बना दिया है ये दोस्तों इन्होंने हमारका बच्पन की याद तो दिलाए नी लेकिन इन्होंने हमारसा तंजूसी करी है इन्होंने पैन के नाम पर पता नहीं है क्या खिलोना सा दिया ये तो मुझे जो चोटी-चोटी सुपारी है वो मिल गई हमें जिसको खाके बहुत मज़ाएगा यह देखो अरे वाव कितनी कलरफुल है यह कितनी जादा अच्छी लगेगी यह तो चलो अब सीधा चलते हैं इसके बाद पेड़ भर लो पे अब इसको देखते हैं कि यशोजा जी की तरफ से आने वाले इस आइटम के अंदर क्या निकलता है तो इसकी तो हवाई पहले फुस हो गई इसने मेरी पूरी अक्साइटमेंट खराब कर दी पर लेकिन कोई बात नहीं अब हम देखते हैं इसके अंदर क्या निकलेगा क्योंकि इस पर बना तो 50 का नोट भी हुआ है 10 का न चोकलेट मिनी है ये तो हमारे लिए बहुत ही मज़े की बात हो गई आरे यार मुझे तो ऐसा लग रहा आज मेरे घर के सारे बच्चे खुश हो जाएंगे और गली मौले वाले भी आज खुश होने वाले क्योंकि उनको आज बड़ा मज़ा आएगा वो भी कहेंगे के भाईय तो फटाफट से अब हम इसको भी अन्बॉक्स कर लेते हैं तो ये लो मैंने इसको काट कर लिया है और कट करने के बाद इसको भी हम अन्बॉक्स करेंगे अरे एक तो इसमें से स्नैक्स इतनी जल्दी गिरने लग जाते हैं जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है इसको जो ह हम side कर देते हैं और अपना हम टोकरा ले लेते हैं और इसके अंदर हम इसमें गिरा के देखते हैं oh my god गिराने से पहले ही इसके अंदर मुझे यह क्या दिख रहा है औरे amazing guys snacks तो इसमें अच्छी quality के हैं ही साथ में लेकिन दोस्तों यह क्या हरे मैं आपको इसको तसली से दिखा जेता हूं कि guys यह क्या है यह देखो यार आपको तो मज़ा ही आ जाएगा यह guys बताओ gas करके सबसे पहले तो आप लोग खुछ से gas करो और मुझे बताओ कि यह एक pen है या एक pencil अरे यार यह तो मुझे भी नहीं पता मैं तो मजा कर रहा था इम जोकिंग चल इसको चला कर देखते हैं अरे इन लोगों ने तो हमारा बेव कूफी बना दिया यह देखना इसमें कुछ भी नहीं है और इसके अंदर पूछे से भी खा लिया पूरा पूरा इसके अंदर कोई सिक्का नहीं डाला इन्हों अच्छा काम हो गया है वह आप पूछोगे क्या तो गाइस वह यह के हमें एक गन मिल गई अरे वाह इसके तो क्या ही कहने यह देखो यार कितनी प्यारी गन है अब इससे जो है हम अराम से खेल भी सकते हैं और इससे हम दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू- एक आर्मी वाली गन थी एक एक 47 भी समझ सकते हो एक निकला हमारा एक दम रियल वाला दिखने वाला 500 का नोट हमें मिला एक पारलेजी बिस्किट जिसके अंदर 6 बिस्किट आते हैं एक एरेजर बच्चों की खाने की चीज जो की सुपारी है एक फिरकनी यानि की फिजिट स्पीनर जिसको घुमाने के बाद बहुत ज्यादा मजा आता है देखो कुछ इस तरीके से और एक सोने के जैसे दिखने वाला एक सुनेरा सा कड़ा जो कि आप घर में अपने किसी भी छोटे बच्चे को पहना सकते हो और एक डॉरेमोन का कीचेन यानि की छला जो की बहुत जादा क्यूटे दिखने में यार क्या बताऊं और हमारी निकली एक चॉकलेट जो की आज मैं जो हूँ गली के बच्चों को दूँगा जिससे की वो भी बहुत जादा खुस हो जाएंगे और इसके साथ ही हमारी निकली एक वेल मचली ये देखो और ये पता नहीं ये कौन फूल जैसी थी और ये बहुत सारे कलर में जल रही थी और इसके साथ हमारी निकली एक टॉर्च जो की जलने भुजने वाली टॉर्च थी यार यार निकी मैं आज आपको बता दो कसम से अभी जब मैं ये गिनूँगा तो आपको खुद मज़ा आ जाएगा कि कितने सारे ग अखरी और जो मज़ेदार था गिफ्ट जिसको देखके दोस्तों आपको भी मज़ा आ जाएगा ये खेलने वाला ये देखो मेरे पास भी अब तो आइफोन हो गया अब मुझे किसी से बड़े वाले से लेने की जरुरत नहीं है ये मेरा छोटा वाई अब इस आइफोन को अपने पास हमेशा रखेगा देखो कितना अच्छा है तो मैं आपको गिनायता हूं ये कितने सारे हैं ये देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा ओहो दोस्तों आज तो बहुत ही कसम से आज बहुत मज़ेदार दिन था यार पूरे पंद्रा नाम निकले हैं हमारे सिर्फ पांच रुपे के पैकेट में इतने सारे तो दोस्तों अगर आपको भी बहुत जादा मज़ा हो तो यार आपको तो पताईए आपको भी मन करी रहा होगा लाइक करने का तो फटावर्ट से लाइक कर दो ये कहने वाली ब झाली पांच तो